नमस्कार, स्वागत करती हूं आप सभी का खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो दिन भर की पांच बड़ी खबरों का विश्लेषण डॉक्टर मनीष जी से जानेंगे, लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। गिरफ्तार Al Qaeda आतंकियों के मामले में विपक्ष की आई भद्दी प्रतिक्रिया। Akhilesh बोले, मुझे UP Police पर भरोसा नहीं, तो मायावती ने कहा, सरकार कुछ ऐसा ना करे जिससे लोगों में बेचैनी बढ़े। महाराष्ट्र में 100 करोड़ के वसूली कांड में बॉम्बे हाईकोर्ट ने Anil deshmukh की याचिका पर फैसला रखा सुरक्षित, FIR रद्द करने की थी मांग। दिल्ली में पानी की दिक्कत को लेकर जनता परेशान, पानी पर सियासत को लेकर हरियाणा और दिल्ली फिर आमने सामने, केजरीवाल सरकार के आरोपों पर आंकड़ों सहित पलटवार। अनुच्छेद 370 और 35 ए का Mehbooba मुफ्ती ने फिर छेड़ा राग, साथ ही कहा कश्मीर के लोगों को प्रताड़ित कर रही है सरकार। कोरोना महामारी के बीच संसद का Monsoon सत्र की तारीखों का ऐलान, 19 जुलाई से 13 अगस्त तक चलेगा संसद का Monsoon सत्र। संसद के Monsoon सत्र को लेकर सरकार की तैयारियां जोरों पर। पहली खबर लखनऊ से Al Qaeda के दो आतंकी गिरफ्तार पर विपक्ष की तरफ से आई भद्दी प्रतिक्रिया की करते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के काकोरी इलाके से ATS ने Al Qaeda के दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया। ये आतंकी 15 अगस्त से पहले यूपी को दहलाने की साजिश कर रहे थे। इनके पास से प्रेशर कुकर बम, भारी मात्रा में विस्फोटक, अन्य हथियार और दस्तावेज बरामद हुए हैं। इस पूरे मामले में ATS की बड़ी कामयाबी रही, पर विपक्ष की तरफ से भद्दी प्रतिक्रिया सामने आई है। सपा अध्यक्ष AkhileshYadav ने कहा कि उन्हें UP Police और भाजपा सरकार पर भरोसा नहीं है। तो वहीं बसपा प्रमुख मायावती ने ट्वीट करके प्रतिक्रिया दी। मायावती ने ट्वीट करके लिखा कि सरकार ऐसी कोई भी कार्रवाई नहीं करे जिससे जनता में बेचैनी और बढ़े। पूरे, पूरा देश तारीफ कर रहा है ATS के इस कार्रवाई को लेकर, पर विपक्ष की बात करें तो मायावती और Akhilesh की टिप्पणी को लेकर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, विपक्ष को सरकार का क्रिटिसिज्म करना तो अलाउड है, बेवकूफ़ी वो अलाउड नहीं होता डेमोक्रेसी में। ये एक सीरियस नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। ये जो लखनऊ में पकड़े गए Al Qaeda के आतंकी हैं, इनके कनेक्शंस कश्मीर के आतंकियों के साथ निकल रहे हैं, Al Qaeda के साथ निकल रहे हैं, पाकिस्तान में पेशावर और क्वेटा से इनका ताल्लुक रहा है। साथ ही साथ जिस वक्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, देश के कई इलाकों में हिंदुस्तान की एजेंसियां छापामारी कर रही है, क्योंकि ये लोग जो पकड़े जा रहे हैं ये स्लीपर सेल्स हैं। साथ ही साथ इन लोगों से जो पूछताछ जो हुई है उसमें इन लोगों ने कानपुर में भी इस तरह के मॉडल्स के बारे में जानकारी दी है, जिसका जिसके खिलाफ भी कार्रवाई वहां पे ATS कर रही है। कहने का मतलब ये है कि एक तरफ नेशनल सिक्योरिटी है, लोगों की सुरक्षा है, और तो और जो निशाने पे थे, जो टारगेट्स इन लोगों के, वो देश में हड़कंप मचाने वाला टारगेट्स है। अयोध्या का राम मंदिर, काशी विश्वनाथ का मंदिर, मथुरा का मंदिर, और इस तरह के टारगेट्स पे अगर आप आतंकी हमला करेंगे तो बेचैनी तो उससे बढ़ेगी। लेकिन मायावती को बेचैनी सिर्फ नज़र आ रही है मुस्लिम वोटर्स की, कि चूंकि ये जो पकड़े गए हैं उनके नाम मुस्लिम नेम्स हैं, इसलिए इनको लग रहा है कि वोट बैंक इनका कहीं खिसक न जाए, इसलिए ये आतंक को डिफेंड करने के लिए सामने आ गए। Akhilesh यादव से ये उम्मीद नहीं थी, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि Akhilesh यादव उसी तरह की भाषा बोलते हैं जो 1970 में लोग बोला करते थे। उन्होंने साफ कह दिया कि भाई UP Police पर उनको भरोसा नहीं है, तो उनको पहला काम ये करना चाहिए कि फौरन उनके साथ जो UP Police की जो सिक्योरिटी लगी हुई है उसको वो हटा देना चाहिए। जब आपका विश्वास ही UP Police पे नहीं है तो बाकी तो कुछ बात बनी नहीं। दरअसल विपक्ष को ये लगता है कि आप आतंकवाद का साथ दे दें, इमरान खान का साथ दे दें, पाकिस्तानियों का साथ दे दें, कश्मीरी अलगाववादियों का साथ दे दें, उससे उनका मुस्लिम वोट बैंक जो है वो मजबूत हो जाता है, और यही इनकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है।
बिल्कुल, UPATS की तरफ से इतनी बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, पर विपक्ष का इस तरह से भद्दी प्रतिक्रिया देना बिल्कुल शोभा नहीं देता। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब खबर महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री Anil deshmukh की। 100 करोड़ के वसूली कांड में बॉम्बे हाईकोर्ट ने पूर्व गृह मंत्री Anil deshmukh की याचिका पर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया है। इस याचिका में देशमुख ने अपने खिलाफ सीबीआई की प्राथमिकी को रद्द करने की मांग की थी। बता दें आपको कि इससे पहले ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के सिलसिले में देशमुख के निजी सचिव और निजी सहायक को भी गिरफ्तार कर लिया। इससे पहले ईडी ने Anil deshmukh के नागपुर और उनके सहयोगियों के मुंबई स्थित परिसरों पर भी छापेमारी की थी। तो मंत्री Anil deshmukh की मुश्किलें डॉक्टर साहब लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है।
देखिए, सुनवाई बॉम्बे हाई कोर्ट में हो रही है। शिंदे साहब जो जज हैं वो उन्होंने आज दिल खुश कर दिया जिस तरह की बातें उन्होंने कोर्ट के अंदर कही है। उन्होंने साफ साफ कहा कि भाई ये परमवीर सिंह, इसके खिलाफ क्यों नहीं FIR है? अगर 100 करोड़ रुपए की वसूली हो रही थी तो ये तो एक आदमी नहीं कर रहा था। अब आप इस चीज को समझिए, अभी फैसला आया नहीं है। सीबीआई से कहा गया है कि जो कुछ भी सबूत Anil deshmukh के खिलाफ आपने इकट्ठा किए हैं बंद लिफाफे में कोर्ट को दीजिए। अब उसके बाद फैसला आएगा। लेकिन सुनवाई के दौरान जो जज शिंदे हैं उन्होंने जो बातें कही उस पर जरा गौर कीजिए। उन्होंने बेसिक मसला उठाया कि ये जो सचिन वाजे है ये अकेले उगाही कर रहा था, ये तो पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब है कि इस रैकेट में कई और लोग शामिल थे। तो कोर्ट ने कहा कि किसी एक को भी छोड़ने की जरूरत नहीं है, सबको, सबके खिलाफ FIR करना चाहिए। परमवीर सिंह की मुसीबत इसलिए बढ़ गई कि परमवीर सिंह के खिलाफ जज साहब ने यह कहा कि पहले परमवीर सिंह ये बताएं कि ये वाजे का अपॉइंटमेंट कैसे हुआ। अगर वाजे का अपॉइंटमेंट किसी मंत्री के कहने पे हुआ तो उसको भी दर्ज किया जाए। फिर यह भी उनसे कहा गया कि ये जो भ्रष्टाचार इस तरह के वसूली का जो वसूली का जो धंधा चलता है उससे देश की जनता त्रस्त है और इसीलिए ऊपर से लेके नीचे तक इस रैकेट में जो जो लोग शामिल हैं सबके खिलाफ कार्रवाई सीबीआई करे। और इसलिए ये जो Anil deshmukh राहत लेने गए थे वो मुसीबत में फंस रहे हैं और जिनको ईडी ढूंढ रही है परमवीर सिंह को, वो भी हाई कोर्ट के निशाने पे आ गए।
जी बिल्कुल, Anil deshmukh की राहत आफत में बदल गई। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब खबर राजधानी दिल्ली में पानी की किल्लत पर। पानी की समस्या को लेकर दिल्ली की जनता काफी परेशान है। इस बीच दिल्ली सरकार ने हरियाणा सरकार पर उसके हिस्से का पानी ना देने का आरोप लगाया है। दिल्ली और हरियाणा के बीच की ये लड़ाई अब Supreme Court पहुंच गई है। दिल्ली सरकार के पानी ना दिए जाने के आरोप लगाए जाने के बाद हरियाणा सरकार ने इस मामले में पानी के आंकड़े पेश करते हुए दिल्ली सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। सरकार के मुताबिक दिल्ली में पानी की कमी पूरी तरह से उनका आंतरिक मामला है। अरविंद केजरीवाल तो कई तरह के आरोप लगा रहे थे, पर हरियाणा सरकार ने मुंहतोड़ जवाब दिया है।
देखिए, मैं बार बार कहता हूं ये अरविंद केजरीवाल हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है। He is a pathological liar. अभी कुछ दिन पहले बेड्स की कमी थी, फिर दवाई की कमी हो गई, फिर ऑक्सीजन की कमी हो गई, वैक्सीन की कमी हो गई और अब पानी की कमी हो गई। कुछ दिन के बाद ये बिजली का कमी कहेगा, कुछ दिन के बाद पता नहीं ये किस किस चीज़ की कमी गिनाएगा। दरअसल ये एक फेल्ड चीफ मिनिस्टर है। ये हिंदुस्तान की जनता को ये साबित करवाना चाहता है कि वो प्रधानमंत्री मोदी से लड़ने में ममता बनर्जी, राहुल गांधी से भी आगे है। इसके दिमाग में वो फितूर घुसा हुआ है कि दिल्ली पे राज करते करते वो देश का प्रधानमंत्री भी बन सकता है, बन सकता है, लेकिन इतनी भी जल्दीबाजी राजनीति में ठीक नहीं होती है।
जी बिल्कुल, और लगातार वो जिस तरह से रोते रहते हैं, ऐसा रोना भी बिल्कुल अच्छा नहीं है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब खबर जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी अध्यक्ष Mehbooba मुफ्ती से जुड़ी हुई है। Mehbooba मुफ्ती ने धारा 370 को लेकर एक बार फिर बयान जारी किया है। उन्होंने कहा कि धारा 370, 35 ए और डोमिसाइल कानून विदेश द्वारा नहीं दिए गए। इससे पहले कि राष्ट्र हमें ये देता, महाराजा इसे जम्मू कश्मीर के लोगों की पहचान की रक्षा के लिए लाए थे। जब लोगों ने भारत का हिस्सा बनने का फैसला किया तो उन्होंने कहा कि हमारे पास ये कानून है जिन्हें बरकरार रखना है। साथ ही महंगाई को लेकर भी टिप्पणी की है। ये कैसी टिप्पणी है डॉक्टर साहब, किस नजरिए से देखा जाए?
देखिए, Mehbooba मुफ्ती हो या फिर ये जितनी खानदानी पार्टी वहाँ चल रही है, चाहे अब्दुल्लाज हो, इन लोगों ने एक नया एक एंगल निकाला है कि जब तक पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा तब तक हम चुनाव में नहीं लड़ेंगे। खैर, हिंदुस्तान की सरकार, मोदी सरकार जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा देने के लिए बिल्कुल ही तैयार है, इसमें कोई विवाद नहीं है। लेकिन आप राजनीति करते हैं वो तो सही है, लेकिन एक कमेंट जो आज Mehbooba मुफ्ती ने दी है वो हिंदुस्तान की जनता को जानना समझना जरूरी है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से बंगाल में खेला होबे उसी तरीके से जम्मू के अंदर में भी खेला होगा। बंगाल का खेला क्या है? बंगाल का खेला यह है कि सत्ता जिस दिन हमारे पास आ जाए, हम मुस्लिम बहुल इलाकों के अंदर हिंदुओं को जीना हराम कर देंगे, हिंदू महिलाओं का बलात्कार करेंगे, गैंग रेप करेंगे, हिंदू मर्दों का मर्डर करेंगे, उसकी कुर्बानी देंगे और उनको उनके घर से बाहर निकाल के पूरे राज्य से बाहर कर देंगे। मुफ्ती महबूबा, इन्होंने आज जिस तरह के बयान दिए हैं, खेला होबे, ये बहुत ही खतरनाक है। मैं बार-बार इस बात को कहता आ रहा हूं कि बंगाल में ममता बनर्जी ने राजनीति का एक वो गंदा वायरस छेड़ा है, वो हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों में जाएगा। हर जगह जिस तरह से इसको कह सकते हैं कि in state of civil war बंगाल के अंदर उसकी शुरुआत हो रही है, वैसा ही पूरे देश का माहौल बन जाएगा। Mehbooba मुफ्ती के इस बयान का खंडन और उसकी निंदा हर पॉलिटिकल पार्टीज को करनी चाहिए।
जी बिल्कुल, और काफी पॉलिटिकल पार्टीज इनकी निंदा भी कर रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आखिरी खबर Monsoon सत्र 2021 की। कोरोना वायरस महामारी के बीच संसद का Monsoon सत्र 19 जुलाई से शुरू होकर 13 अगस्त तक चलेगा। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने बताया कि इस दौरान 19 कार्य दिवस होंगे। कोरोना काल में 3 सत्र आयोजित किए गए हैं। 24 घंटे आरटीपीसीआर की सुविधा भी रहेगी। तो संसद के Monsoon सत्र को लेकर सरकार की तैयारियां भी जोरों पर है। सरकार ने सत्र के दौरान पारित होने के लिए प्रमुख विधेयकों की रूपरेखा तैयार कर ली है। तो क्या लगता है डॉक्टर साहब कि कौन-कौन से वो विधेयक हो सकते हैं जिसे Monsoon सत्र में लाया जाएगा?
देखिए, एक तरफ तो तैयारी है।
जी।
हमने कुछ दिन पहले एक खबर बताई थी कि किस तरीके से प्रधानमंत्री कार्यालय से हर नए मंत्रियों को ये चिट्ठी लिख दी गई थी कि 15 अगस्त तक सबको दिल्ली में रहना है, नो हॉलीडे, सबको 10 बजे ऑफिस पहुंचना है और संसद से कोई भी शख्स एब्सेंट नहीं रहेगा। अब जो जानकारी मिल रही है, भारतीय जनता पार्टी के हर एमपी को कह दिया गया है कि 15 अगस्त तक दिल्ली नहीं छोड़ने का है। अब इस तरह की जब बातें सीधे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से आती है तो इसका मतलब साफ है कि इस सत्र में कुछ बड़ा होने वाला है। एक तो कोरोना को लेकर के बहस होगी, वैक्सीन के लेकर के बहसबाजी होगी, उसमें एक दो संख्या बल सदन के अंदर सत्ता पक्ष का मजबूत रहे उसकी तैयारी है। लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि 5 अगस्त तक मोदी सरकार उस तीसरे मोस्ट कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट के ऊपर कानून लेकर के आने वाली है जिसपे कोई भी सरकार अब तक हाथ डालने से डरती रही, बचती रही। दो चीजें, दो वादे जो प्रधानमंत्री मोदी ने किए थे वो पूरे हो चुके हैं। आर्टिकल 370 का हटाना, राम मंदिर, और तीसरा जो सबसे अहम है वो है यूनिफॉर्म सिविल कोड। एक सेकुलर देश के लिए एक सेकुलर कानून हो, धर्म के आधार पर किसी के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन और निगेटिव डिस्क्रिमिनेशन वो दोनों ही ना हो, इसके लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की तैयारी में मोदी सरकार जुट गई है।
जी बिल्कुल, इन सभी खबरों पर अपना नजरिया रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
धन्यवाद।
चलिए दर्शकों, आप सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, Capital TV को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।